मत्ती रचित सु समचार दूसरा अध्याए हेरोदेश राजा की दिनों में, जब यहुदिया के बैतलहम में इश्य का जन्म हुआ, तो देखो पूर्व से कई जोतिशी यरुशलेम में आकर कुशन लगे, कि यहुदियों का राजा जिसका जन्म हुआ है, कहा है? क्योंकि हमने पूर्व में उसका तारा देखा है और उसको प्रणाम करने आए हैं, यह सुनकर हेरोदेश राजा और उसके साथ सारा यरुशलेम घबरा गया, और उसने लोगों के सब महायाजकों और शास्त्रियों को इखटे करके उनसे पूछा, कि मसी का जन्म कहा होना चाह उन्होंने उससे कहा, यहुदिया के बैतलहेम में, क्योंकि भविश्य द्वक्ता के द्वारा यों लिखा गया है, कि हे बैतलहेम जो यहुदा के देश में हैं, तू किसी रीती से यहुदा के अधिकारियों में सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक अधिपती नि और उसने यह कहकर उन्हें बैटल हैं भेजा कि जाकर उस बालक के विशे में ठीक ठीक मालुम करो और जब वह मिल जाए तो मुझे समाचार दो ताकि मैं भी आकर उसको प्रणाम करो। वे राजा की बात सुनकर चले गए और देखो जो तारा उन्होंने पूर्व में देखा था वे उनकी आगे आगे चला और जहां बालक था उस जगह के ऊपर पहुँचकर ठैर गया। उस तारे को देखकर वे अती आनंदित हुए और उस घर में पहुचकर उस बालक को उसकी माता मरियम के साथ देखा और मुह के बल गिरकर उससे प्रणाम किया और अपना अपना थैला खोलकर उसको सोना और लोहभान और गंधरस की भेंच चड़ाई। और स्वप्न में यह चितौनी पाकर कि हुरेदेश के पास फिर न जाना वे दूसरे मार्क से होकर अपने देश को चले गए। उनके चले जाने के बाद देखो प्रभू के एक दूत ने स्वप्ने में यूसुफ को दिखाई दे कर कहा उठ उस बालक को और उसकी माता को ले पर है कि उसे मरवा डाले। वे राथ ही को उठकर बालक और उसकी माता को लेकर मिश्र को चल दिया और हिरोदेश के मरने तक वही रहा। इसलिए कि वह वचन जो प्रभू ने भविश्यद्वक्ता के द्वरा कहा था कि मैंने अपने पुत्र को मिश्र से बुलाया पूरा ह जब हिरोदेश ने यह देखा कि जोतिशियों ने मेरे साथ ठठा किया है तब वे क्रोध से भर गया और लोगों को भेज कर जोतिशियों से ठीक ठीक पूछे हुए समय के अनुसार बैतलहेम और उसके आसपास के सब लड़कों को जो दो वर्ष के वा उससे छोटे थे मरव डाला तब जो वचन यर्मिया भविश्दत्ता के द्वारा कहा गया था वह पूरा हुआ कि रामाह में एक करुण नाद सुनाई दिया रोना और बड़ा विलाप राहिल अपने बालकों के लिए रो रही थी और शान्त होना ना चाहेती थी क्योंकि वे है नहीं हिरोदेश के मरने के बाद देखो प्रभू के दूत ने मिश्र में यूस्फ को स्वप्न में दिखाई दे कर कहा कि उठ बालक और उसकी माता को लेकर इस्राइल के देश में चला जा क्योंकि जो बालक के प्रान लेना चाहते थे वे मर गए वे उठा और बालक और उसकी माता को साथ लेकर इस्राइल के देश में आया परंतु यह सुनकर कि अर्खिलाउस अपने पिता हेरोदेश की जगे यहूदिया पर राज्य कर रहा है वहाँ जाने से डरा और स्वप्न में चितोनी पाकर गलील देश में चला गया और नासरत नाम नगर में जा बसा ताकि वहवचन पूरा हो जो भविश्य दुक्ताओं के द्वारा कहा गया था कि वे नासरी कहलाएगा